नमस्कार दोस्तों, आप सभी का स्वागत है anuj gs academy channel पर। देखिए दोस्तों, आज हम पॉलिटी का एक टॉपिक कवर करने वाले संस्थाएं आपका इंस्टीट्यूशन आपका। तो यहाँ पे ये देखिएगा, ये जो टॉपिक है काफ़ी अच्छा टॉपिक है। कोई भी परीक्षा हो, चाहे आपकी पीसीएस की परीक्षा हो, एलटी की परीक्षा हो, बीओ की परीक्षा हो या कोई आपकी अन्य परीक्षा हो, सभी में ये टॉपिक आपका पूछा जाता है यहाँ से। और बहुत ही अच्छे से इसका आप नोट्स जो है रेडी कर लेना। और इससे पहले जो टॉपिक हो चुके हैं 20 से 22, वो सारे के सारे आपको Playlist में मिल जाएंगे पॉलिटी की। और देखिएगा, ये जो शॉर्ट नोट्स है आपको हेल्प करेंगे कम से कम समय में आपका ज़्यादा से ज़्यादा रिवीजन करने के लिए। भी आप टॉपिक वाइज नोट्स बना रहे हो कि ज़्यादा से ज़्यादा उसका जो है रिवीजन करिएगा और इसके अलावा प्रैक्टिस करिए। चलिए सबसे पहले देख लेते हैं यहाँ पे क्वेश्चन कैसे आता है। यहाँ पे देखिएगा, इसमें पूछा जाएगा कि कौन सा संवैधानिक निकाय है या कौन सा आपका गैर संवैधानिक निकाय है आपका इसमें। तो यहाँ पे दिया जाएगा चार ऑप्शन हो गए, इसमें दिया जाएगा कि कौन सा इनमें से संवैधानिक निकाय नहीं है, या दिया जाएगा चार दे के ऑप्शन इनमें से कौन सा जो है गैर संवैधानिक निकाय है या कौन सा संवैधानिकतर निकाय है, ऐसे क्वेश्चन पूछा जाएगा। तो चलिएगा, और ये देखिए लेते पहले थोड़ा सा इनके बारे में। तो संवैधानिक निकाय ये क्या आपका, जिसका वर्णन संविधान के किसी आर्टिकल में है, वह है आपके संवैधानिक निकाय या आपका constitutional body. जब संविधान बना था उसमें जो है इनकी चर्चा थी, या देखिएगा ये बाद में भी जो है आपका संशोधन करके ये जो है आपका संवैधानिक निकाय जो है बना सकते हैं इसको। तो यहाँ पे देख लीजिएगा इसमें, तो ये आपका संविधान के प्रावधानों के आधार पर इसका जो है गठन किया गया है, या संविधान में इनका जिक्र है, या प्रावधानों में बदलाव करके या संविधान में संशोधन करके भी आपका जो है संवैधानिक निकाय जो है बनाया जा सकता है इसमें। तो सबसे पहले देख लीजिएगा कौन सा यहाँ पे संवैधानिक निकाय है या constitutional body आपकी, संघ लोक सेवा आयोग या राज्य लोक सेवा आयोग, ये कैसा है? तो ये आपका जो है संवैधानिक निकाय। और ये देखिएगा जैसे राज्य लोक सेवा आयोग है, ये पूरा जो टॉपिक है हमने कवर किया है, राज्य लोक सेवा आयोग, संघ लोक सेवा आयोग आपका, ठीक है। और राज्य लोक सेवा आयोग का जो अनुच्छेद है 315 से लेके आपका जो है 323 तक इसका वर्णन भी है। आगे देख लेते हैं निर्वाचन आयोग, ये कैसा निकाय संवैधानिक है, ये सारे के सारे इसका अनुच्छेद क्या है 324 है। वित्त आयोग का जो अनुच्छेद होता है 280 होता है, वित्त आयोग भी आपका संवैधानिक निकाय है। अब ये देख लीजिएगा कौन सा वित्त आयोग चल रहा है और कौन उसके अध्यक्ष है, ये आपका पूरा का पूरा जो टॉपिक है हमने कवर किया, आप देख लीजिएगा पॉलिटी की Playlist में। राष्ट्रीय अनुसूचित जाति आयोग और राष्ट्रीय अनुसूचित जनजाति आयोग, ये कैसे निकाय है? ये भी आपके संवैधानिक निकाय है। राष्ट्रीय पिछड़ा वर्ग आयोग, ये जो है आपका कैसा है? संवैधानिक निकाय। और ये कब शामिल किया गया इसमें आपका जो है संवैधानिक निकाय में, ये 2018 में जो है आपका संशोधन 102 के द्वारा। 101 मालूम है आपको जीएसटी से रिलेटेड था आपका, ठीक है, चलिए इसके बाद आपका महान्यायवादी का जो अनुच्छेद है ये छहत्तर है, या महाधिवक्ता का जो अनुच्छेद है ये आपका जो है एक सौ पैंसठ है, ये भी आपके संवैधानिक निकाय के अंतर्गत ही आपके आएंगे। इसमें इसको कहते हैं आपका महान्यायवादी को अटॉर्नी जनरल, महाधिवक्ता को कहते हैं एडवोकेट जनरल आपका। इसमें जो स्थिति केंद्र में महान्यायवादी की है वही सेम स्थिति राज्य में महाधिवक्ता की है आपकी इसमें। चलिए इसके बाद देख लेते हैं आपके भारत का नियंत्रक एवं महालेखा परीक्षक, इसका जो अनुच्छेद है एक सौ अड़तालीस, ये भी आपका संवैधानिक निकाय, इसको बोलते हैं आपका कैग आपका। ठीक है, चलिए इसके बाद आपका राजभाषा आयोग, ये कैसा है, ये भी संवैधानिक निकाय है इसमें। और ये टॉपिक हमने कवर किया बहुत ही अच्छे से, राजभाषा आयोग क्या है, क्या कौन कौन सी इसमें जो है भाषा, अ, संविधान बनते समय शामिल थी, अब कितनी भाषाएं, कितने जो है संशोधन उस, उसमें। चलिए इसके बाद आपका भाषाई अल्पसंख्यकों के लिए विशेष जो है आपका यहाँ पे अधिकार है, ये आपका देख लीजिएगा इसमें। और इनका जो अनुच्छेद है ये है आपका 350 ख, देखिएगा अल्पसंख्यक है, संख्यक ख है इसके अंदर, तो 350 ख आएगा आपका। ठीक है, चलिए ये कैसे है, संवैधानिक निकाय थे। अब देख लेते हैं यहाँ पे गैर संवैधानिक निकाय या आपका non constitutional body या आपका संविधानेतर निकाय या आपका एक्स्ट्रा constitutional body आपका। इसका जो गठन है, अ, इसका जिक्र जो है वो संविधान में नहीं था, इसलिए इसको जो है गैर संवैधानिक निकाय कहते हैं। और ये भी आपके जो है इसमें दो प्रकार है, इसमें भी आपके एक है आपका संविधिक निकाय और आपका है एक गैर संवि-, संविधिक निकाय आपका इसमें। ठीक है, चलेगा। जैसे मान लीजिएगा यहाँ पे जो है आपका राष्ट्रीय महिला आयोग है, तो या आपका यहाँ पे नीति आयोग है, कुछ भी आ जाए तो इसका आंसर क्या होगा, गैर संवैधानिक निकाय होगा या आपका संविधानेतर निकाय होगा। ठीक है, चलिए यहाँ पे देख लेते हैं आपका संवैधानिक निकाय, यहाँ पे राष्ट्रीय महिला आयोग, तो आपसे पूछा जाएगा कि प्रथम राष्ट्रीय महिला आयोग की अध्यक्ष कौन थी आपकी, ठीक है, जयंती पटनायक थी आपकी, इसमें पूछा जाएगा। वर्तमान में कौन है, रेखा शर्मा है। इसमें आपका पीसेस के अंदर ये भी कई बार आ चुका है, इसका क्रम लगाने को आ जाएगा कि राष्ट्रीय महिला आयोग की जो अध्यक्ष है उनका पहले, दूसरा, तीसरा, चौथा, ऐसे क्रम लगाने को आ जाएगा। वो हमने कवर किया, देख लेना उसको पॉलिटी Playlist में। इसके बाद आपका राष्ट्रीय अल्पसंख्यक आयोग उन्नीस सौ बानवे में बना था, ये भी आपका संविधिक है। सेबी है राष्ट्रीय मानव अधिकार आयोग उन्नीस सौ तिरानवे, ये भी आपका जो है संविधिक है, ये आपका गैर संवैधानिक है। इसके बाद सशस्त्र बल अधिकरण और आपका एनजीटी नेशनल ग्रीन ट्रिब्यूनल आपका ये 2010 में आपका बना था, ठीक है, ये पर्यावरण से रिलेटेड है आपका ये संस्था आपकी।
इसके बाद आपका यहाँ पे भारतीय विशेष पहचान अधिकरण अधिकरण आपका केंद्रीय सतर्कता आयोग या राष्ट्रीय बाल संरक्षण अधिकार आयोग या आपका लोकपाल और आपका केंद्रीय राज्य सूचना आयोग या राष्ट्रीय प्रतिस्पर्धा आयोग, ये सारे के सारे कैसे, ये आपका जो है संविधिक निकाय है। देखो ज़्यादातर जो हमने पढ़े हैं ना, ये आप पढ़ते होगे संघ लोक सेवा आयोग, राज्य लोक सेवा आयोग, निर्वाचन आयोग, वित्त आयोग, ठीक है, और आपका पिछड़ा वर्ग आयोग, महान्यायवादी, महाधिवक्ता, राजभाषा आयोग, तो ये जितने भी बड़े बड़े आप देखते हैं, ये एक तरीके से टॉपिक के रूप में पढ़ते होगे आप पॉलिटी के अंदर, ये सारे के सारे आपके हैं संवैधानिक निकाय। और इसके बाद ये हो जाएगा आपके संविधिक। और यहाँ पे ये देखिएगा, ये है आपका इसी का एक पार्ट है आपका गैर संवैधानिक का, गैर संविधिक। ये कैसा था आपका संविधिक, ये आपका गैर संविधिक। इसको जो है सरकार के किसी कार्यकारी संकल्प या आपका जो है आदेश द्वारा इसको जो है बनाया गया है। और नीति आयोग भी एक पहले जो है संस्था थी, इसका जो गठन किया गया था 15 मार्च 1950 को जो है किया गया था और ये पंडित जवाहरलाल नेहरू जी के द्वारा जो है इसको स्थापित किया गया था इसमें। और अब इसका नया नाम क्या है, इसका जो है योजना आयोग, ठीक है, योजना आयोग था ना इसका पहला नाम। योजना आयोग की स्थापना हुई थी 15 मार्च 1950 को। अब इसका नया नाम क्या है, नीति आयोग है। और ये कब जो है लागू हुआ, 1 जनवरी 2015 को। ये कैसा है, गैर संविधिक है। और इसके अलावा NDC national development counselling council या राष्ट्रीय विकास परिषद, ठीक है। चलिए ये टॉपिक हमने जैसे आपका नीति आयोग बहुत ही अच्छे से कवर किया, आपसे पूछ लिया जाएगा। देखो नीति आयोग एक पूरा टॉपिक है, आपने पढ़ा होगा। पहले योजना आयोग था इसका नाम, वो कब बना, उसके पहले अध्यक्ष कौन थे, उपाध्यक्ष कौन थे, ठीक है, सीईओ कौन थे उसके। और नीति आयोग है, इसके प्रथम जो है आपके अध्यक्ष कौन है, उपाध्यक्ष कौन है, अब वर्तमान में पूछ लिया जाएगा, पहले भी पूछ लिया जाएगा इसके, अब वर्तमान में आपका अध्यक्ष हो गए आपके जो है प्रधानमंत्री या मोदी जी, उपाध्यक्ष हो गए आपके जो है डॉक्टर सुमन बेरी, और इसके जो सीईओ है वो वर्तमान में आपका सुब्रमण्यम को जो है बनाया गया। तो ऐसे आपसे पूछा जाएगा। तो आपने देखा कि आपका संवैधानिक निकाय क्या है, संविधिक या आपका गैर संविधिक। और अगर जैसे मान लो आ क्वेश्चन आ जाता है राष्ट्रीय महिला आयोग है और आपको ऑप्शन दिया जाएगा उसमें संवैधानिक या आपका जो है संविधानेतर निकाय, तो ये क्या हो जाएगा, ये आपका संविधानेतर निकाय हो जाएगा। बाकी अगर ये आपका नहीं आएगा तो ये आपका ये आ जाएगा। अगर आपका ऑप्शन में संवैधानिक भी आएगा और आपका संविधानेतर भी आएगा, संविधिक भी आएगा, गैर संविधिक भी आएगा, और आपसे पूछा जाएगा कि राष्ट्रीय महिला आयोग ये कैसा जो है आपका निकाय है, तो आप कहोगे संविधिक निकाय है। अगर ये ऑप्शन में नहीं आएगा तो आपका ये डायरेक्ट आपका ये आंसर हो जाएगा इसमें, ठीक है। और ये पूरे टॉपिक है, अच्छे से इनको कवर कर लेना। हालांकि ये जो जितने भी टॉपिक है हमने बहुत अच्छे से कवर किए पॉलिटी के अंदर। नीति आयोग वगैरह देख लेना, यहाँ से हर बार जो है क्वेश्चन पूछे जाते हैं। यहाँ पे कुछ क्वेश्चन भी है वो देख लेना इसमें। जैसे हमारे देश के प्रथम लोकपाल कौन है, ये हो जाएगी आपकी यहाँ पे पिनाकी चंद्र घोष। और ये देखिएगा एक परीक्षा में भी क्वेश्चन पूछा गया, जैसे आपका जो हाई कोर्ट है उसके जो मुख्य न्यायाधीश होते हैं उनकी रिटायरमेंट की जो आयु है कितने वर्ष है, उनकी आयु है बासठ वर्ष। सुप्रीम कोर्ट है उनकी आयु कितनी है, उनकी आयु है पैंसठ वर्ष। ऐसे ही इनकी जो आयु है वो कितनी है, पहले कितनी साल थी, पहले पैंसठ साल थी, अब कितनी कर दी गई, सत्तर वर्ष कर दी गए। ये क्वेश्चन अभी हाल ही में जो है आपका पूछा चुका है वीडियो की परीक्षा में। चलिए अगला क्वेश्चन यहाँ पे, लोक निधि का अभिभावक किसे कहा जाता है? तो लोक निधि का जो अभिभावक कहा जाता है ये नियंत्रक एवं महालेखा परीक्षक को कहा जाता है। इसका जो अनुच्छेद है एक सौ अड़तालीस अनुच्छेद है, इसी को आपका जो है कैग जो है कहते हैं। चलिए अगला क्वेश्चन यहाँ पे, ये प्रैक्टिस के लिए आपका दस दिसंबर को जो है मनाया जाता है, कौन सा दिवस मनाया जाता है? मानव अधिकार दिवस, विश्व स्वास्थ्य दिवस, यूएन दिवस या मजदूरी दिवस? तो इसको मनाया जाता है आपका मानव अधिकार दिवस मनाया जाता है दस दिसंबर को। और ये देखिएगा कैसी बॉडी है, तो ये आपका गैर आपका संवैधानिक है और इसके अंदर भी आपका संविधिक है आपका ये, ठीक है। चलिए, और ये जितनी भी जैसे आपके दिवस वगैरह ना इम्पोर्टेंट, इनकी थीम देख लीजिएगा क्योंकि हर बार एग्जाम में आपकी थीम से रिलेटेड आते हैं। क्योंकि आपकी जैसे वीडियो की परीक्षा हुई तो उसमें आपका विश्व स्वास्थ्य दिवस की जो है उसमें थीम पूछी गई थी। इससे पहले अभी एक यूपी ट्रिपल एस सी की परीक्षा हुई थी, और उसमें आपका जो है एक आपका क्वेश्चन आपका मानवाधिकार से रिलेटेड पूछा गया था। और इसके अलावा जैसे यूजीसी नेट की परीक्षा हुई है तो उसमें कॉमन जो हिस्ट्री का पेपर होता है उसके अंदर पूछा गया आपका मजदूरी दिवस की थीम इस बार की क्या है। तो आपके हर एक ये टॉपिक है इंपॉर्टेंट है, देख लेना इन सभी को। अगला क्वेश्चन, संघ लोक सेवा आयोग अपना वार्षिक प्रतिवेदन सौंपता है, ये किसको सौंपेंगे? ये सौंपते हैं भाई आपके राष्ट्रपति को। देखो संघ लोक सेवा आयोग है, यही पे अगर आ जाए राज्य लोक सेवा आयोग, ये अपना वार्षिक प्रतिवेदन किसको सौंपेगा? देखो केंद्र के अंदर बड़ा कौन है आपका? राष्ट्रपति, ठीक है। राज्य के अंदर कौन हो जाएगा? तो ये हो जाएगा आपका राज्यपाल आपका, ठीक है। यूपीएससी से रिलेटेड, यूपीएससी से संबंधित कौन होगा? राष्ट्रपति हो गए। और आपका यूपीपीएससी या आपका स्टेट पीएससी यानी कि जो राज्य के अंदर लोक सेवा आयोग होते हैं उससे रिलेटेड कौन हो गया आपके? राज्यपाल हो जाएंगे इसमें। चलिए और अगला क्वेश्चन यहाँ पे, निम्न में से कौन संविधानेतर संस्था है? देखो यहाँ पे अगर बात की जाए संघ लोक सेवा आयोग, ये कैसा निकाय है? ये संवैधानिक है। योजना आयोग, वित्त आयोग का अनुच्छेद क्या है? दो सौ अस्सी है। चुनाव आयोग इसका जो है या निर्वाचन आयोग आपका तीन सौ चौबीस इसका अनुच्छेद है। और ये सारे के सारे कैसे है? ये आपके जो है संवैधानिक निकाय है। देखो हमने अलग पढ़ा था, इसको लास्ट में पढ़ा था ना, योजना आयोग या आपका नीति आयोग, आपका कुछ भी दिया जा सकता है इसमें, तो इसका आंसर हो जाएगा आपका सी इसमें, ठीक है। तो ये आपकी प्रैक्टिस के लिए क्वेश्चन थे।
लगभग पॉलिटी के जो है काफ़ी सारे टॉपिक हो चुके हैं, उसमें कैसे आपको अनुच्छेद करना है, याद करना है, बहुत सारे उसमें अनुच्छेद याद करवाए गए। आप भाग भी है, अनुसूची, सूची, तो ये सारे के सारे टॉपिक इंपॉर्टेंट है, देख लेना इसको Playlist में जाके। से आप ये नोट्स बनाओगे, उसके बाद उसका रिवीजन करना और उसके बाद आप बुक से जो है प्रैक्टिस कर लेना। हो सके तो इस टॉपिक को आप जो है बुक से भी पढ़ सकते हैं, एक्स्ट्रा पॉइंट मिले तो वहाँ से नोट कर लीजिएगा।